United Arab Emirates में इंडिया के प्राइम निस्टर नरेंदरा मोधी का चौथा विजट होने जा रहा है 6 जैनुरी 2022 में मज़े की बात ये है कि फर लॉंग पाकिस्तान ने अपनी एक मुनॉपली रखने की कोशिश की मुस्लिम वर्ड में उस मुनॉपली को सम्वेर इट सीम्स के इंडिया ने तोड़ने की कोशिश की और बहुत हद तक वो कामियाब हुआ है अगर देखा जाए टेक्निकली तो सौदी अरब ने और यूवेई ने बेसिकली तो इंडिया को खुश किया कि उन्होंने OIC का Foreign Ministers का इजलास नहीं बुलाया किश्मीर के उपर हमारी तो नहीं सुनी है उन्होंने लेकर क्यों कि हम dependent हैं उनके उपर तो वहमारी क्यों सुनेंगे और वो यह था कि जैसे मैंने बताया कि यह चौथा विजट है नरिंद्रा मोधी का January 22 में यानि कि इससे पहले वो 2015 में बेसिकली गए थे अच्छा मज़े की बात देखें 2015 में जब नरिंद्रा मोधी UA गे उससे पहले तकरीबन 30 साल तक कोई Indian Prime Minister जो है वो UA नहीं गया इंद्रा गांधी 1981 में गई थी जो नरिंद्रा मोधी है और जेश शंकर जो है उन्होंने जिस तरह की जान डाली है इंडिया UA तालुकात के अंदर इसके लिए पाक्सान के लिए प्रॉब्लम पैदा हो गई है हम वहाँ फ्री एंड खेल रहे थे और अगर आपको याद हो कि यह अमरातीस थे जो यह आइडिया दे रहे थे कि इंडिया को हम OIC का हिस्सा बना देते हैं और हम के कह रहे थे शामोद गुरिशी प्रोटेस्ट कर रहे थे क्योंकि इंडियन्स कहते हैं कि हम यूई का हिस्सा बनाएं क्योंकि हमारे पास जो है वो कितने कोई 25-30 करोड मुसल्मान है अब आप इमेजन कर लें कि यह कितनी बड़ी development है और अभी आप देखें कि अभी कौर 2 की बाते हो रही है जिसमें इस्राइल, UAE, America and India की बात हो रही है और जो इंडिया के foreign minister Jay Shankar है वो कहते हैं कि जो UAE है वो हमारी extended neighborhood है extended यह नहीं कि वो जहरी बात एक तो चलो ठीक है वहाँ पर बहुत जादा जो इंडियन expatriates हैं रह रहे हैं वहाँ पर business कर रहे हैं, jobs कर रहे हैं और इंडिया और पाकिस्तान से लोग दुबई ही जो हैं वो अपना घरी समझते हैं, मसाल के तोर पे जैसे सानिया मिर्जा और शोय वक्तर हैं तो आई तिंक वो दुबई में रहते हैं क्योंकि वो उनको एक तो असान भी है रहना ना वो इडिया में रहेंगे ना वो पाकिस्तान में रहेंगे एक तीसरा neutral जो है वो प्लेयर बना हुआ इसकी क्या significance है कि अब देखें कि जिसे आप कहलेंगे जिस तरह सिंगापूर की जो है वो इस्ट में जो है वो इसकी value है इसी तरह UAE की जो समझ लेंगे एक वेस्ट में एक value है और international trade के हवाले से भी इसकी बड़ी वर्थ है अब अगर आपको याद हो कि जैसे मैंने अब हुए एक तो जारी बात है इंडिया उस वक्त एक properly mid-size power तकरीवन almost है जो कि अपने खिते में चलो एक great power के तोर पे operate कर रहा है और दूसरा यह है कि UAE में और Middle Eastern country में बहुत जाए तर्दीली आए थी और तीसरा यह है कि पाकिस्तान की भी अब जारी बात है वो position नहीं always try to use Middle Eastern and particularly Muslim countries for Kashmir इशू और मुस्लम मान मालक जो है किश्मीर इशू के उपर इंडिया के करीब नहीं जाते थे यहां पिर यह कि कश्मीर पर बड़ा बोलते थे तो लहाज़ा वो बात नहीं होती थी तो उसके जब तक पाकिस्तान का influence रहा वो तब तक तो चीज़ें ठीक रही इंडिया भी उस वाकत grow नहीं कर रहा था चीज़ें उतनी fast नहीं थी इंडिया की economy भी उस तरह नहीं थी population क भी नहीं लिया जा रहा था, supply chain भी भी नहीं था, Indians का role भी Middle East में, particularly Saudi Arabia, UAE में नहीं था, तो चीज़ें बिलकुल different थी, लेकिन अभी ये पिछले 10-15 सालों में चीज़ें बिलकुल बदल के आगी हैं, सामने आगी हैं, और because of this globalization, जिस तरह ये free flow of goods, जो है वो हुआ है, आपको पता है कि recently Indian Army Chief जो थे उन्होंने विजट भी किया, Saudi Arab का भी किया, और UAE का भी किया था, तो इंडिया फिर UAE की जो high level leadership है, वो भी इंडिया आई है, और अगर आपको याद है कि जो 26 January का जो Republic Day 2017 का, उसमें जो शेख मुहम्मद बिन जैद अल-नहयान है, Crown Prince, अबुद भी जो हैं, वो भी आये थे, जिस तरह MBS है, सौदियर में उस तरह ये हैं, तो ये अब जारी बात है, जो जैद बिन नहयान है, तो ये आप इमेजन कर लें कि किस तरह चीजें जो हैं, वो ग्रो कर रही हैं, और नरिद्रा मोधी का UAE में जाना क्या value रखता है, अब देख है, ने जी कोविड है, हमने कोविड के लिए बंद की हैं, तो पाकिसानी कहते हैं कि ठीक है कोविड है, तो आपने इंडियन्स के वीजे क्यों खुले हुए हैं, क्योंकि वो तो आपको पता है कि वहां पे जादा करोना है पाकिस्तान से, लेकिन वो कहते हैं कि नहीं, वो मामला του है लेकिन असल में इश्यो क्या था कि इस्राइल के साथ जब तालुकारत इनके बहाल हो वे रेकिनाइस किया तो पाकिस्तानी जो बहुत जादा थे वहाँ पर और क्योंकि पाकिसान के अंदर इस्राइल के बारे में एक खास किसम का point of view है कि ये Jews हैं ये काफिर हैं और फलस्तीन को ले करके अर्बों को ले करके मुसलमानों को ले करके वो जो इस्राइल का एक point of view है वे एक oppressive है मुसलमानों के हकुक खाते हैं और इंडिया और इस्राइल का nexus है हमने ये आपको पता है overall जो political discourse है को पता है कि पाकिस्तान ने they try to put a lot of question mark on the Emirates and the Saudis for instance ये जो आपको तस्वीर नजर आ रही है ये पांच अगस 2019 के बात की है जब नरेंदरा मोदी ने विजिट किया तो crown prince मुहमद बिन ये जो जैच साहब हैं इन्होंने इनको हार पहनाया और highest जो UAE का जो award था वो दिया अब पाकिस्तान में यहां पे बड़ी जो है वो शोर माच गया कि जनाब ये क्या बात हुई कि आप जो है वो नरेंदरा मोदी को हार पहनाते हैं वो किश्मीरियों का बुचर है उसने किश्मीरियों को मारा है उसने किश्मीरियों के हकुक छीन लिये हैं और ये मुसलिम वर्ड किस तरह की हमारे साथ उपरेट कर रही है लेकन पाकिस्तान का प्राबलम भी ये था कि हमारी डिपेंटेंस भी पहुत जाद है हमके उपर आप देखें ने तकरीबन हमारी जो आलमस्ट इफाइम नाट सम्वेर अरॉंड त्री फोर बिलियन डॉलर जो है वो यूई से आता है इन टरम्स अव रेमिटेंस छे साथ अरफ डॉलर सौदिय अरफ से आता है बाकी फिर जो गल्फ ममालेक हैं वहां से आता है तो हमारी उकूमत को पता था हमारी कितनी लिवरेज है जो आपको याद होगा कि जो क्राउन प्रिंस साथ जाइद बिन नहां साहिए थे इदर रहिमियार खान में हमारे आते हैं इन्होंने अपने बड़े जबर्दस फॉर्म आउसिस बनाए हुए है बड़े महल बनाए हुए है आते हैं शिकार खेलते हैं ये होबरा बर्ड का तो आये हुए थे तो वापसी पे जाते हुए थोड़ी देर के लिए इसलामबाद आगे और इमरान खान साब उनकी गाड़ी रिजर्व कम हो रही थी तो ये जो अब फिर ये है कि हमारे लिए तो हम तो UAE को देख रहे हैं दो चरह से कश्मीर के ओपर वो नहीं स्टैंस लेंगे जो माजी में ले रहे थे दूसरा जो था UAE जो था उसकी इस्राइल की वज़ा से वो अब उन्हें अपनी पोजीशन च वो सिर्फ वीजे बंद कर रहे हैं थोड़ा जटका दें तो हमारे लिए तो प्रावलम हमारे लोग तो यहां पर पूकिस से मर जाएंगे क्योंकि हमारी हमारी जो हकूमत है उसने हमारी जो रेमिटन्स हमें आती थी मिडल इस से उसको भी हमारा एक नैशनल सेक्वेरिटी बना दिया है क्योंकि हमारे प्रावलम से साब तो रोज अपने ट्विटर पे लगा देते हैं आज अला कि ही शोड़ नाट पूट इट लाइक दिस वाई दिस इस वीकनेस यह उनकी वीकनेस है जो इमरान खान साब करते हैं लेकं कौन पूछे इमरान खान साब को और कौन क है कि खान साब आप ये कर रहे हैं अच्छा अब आकर आप देखें कि यूए ने काई जी हम तो जम्हून किश्मीर में इन्वेस्ट करेंगे मजाला को पाकस्तान से किसी ने बात की है मैंने इस बड़ा बोला था मैं मैंने का जी क्यों बात नहीं की हमने अगर या हमने बात पाकिस्तान को दोस्तो एक बहुत बड़ी ट्रांस्फॉर्मेशन चाहिये और वो ट्रांस्फॉर्मेशन तब तक नहीं होगी जब तक पाकस्तान अपना रिलीजियो ऐडियोफिकल लैंस नहीं बदलेगा जो हैं इंडियन्स जो समझते हैं कि हमारे 2014 से तालुकाद जो हैं वो UA के साथ बिलकुर राइट डिरेक्शन पर चल रहे हैं और नहीं